फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। देखिए दोस्तों, आज यहाँ इडली बनाने की तैयारी चल रही है। चावल को ले ली हूँ, दो कप चावल ली हूँ, इसको अच्छे से धुल ली हूँ और धुल करके इसको पानी में भिगो करके रख दी हूँ। आप लोग देख रहे होंगे, पूरे अच्छे से साफ़ कर ली हूँ इसको और भिगा करके इसको तीन घंटे के लिए रख देंगे ताकि अच्छे से फूल जाए। और इधर उड़द की दाल ली हूँ बगैर छिलके वाली और इस, इसमें मैं मेथी ऐड की हूँ आधे चम्मच, इसको भी इसी में मिक्स कर दी हूँ और भिगा करके रख दी हूँ अच्छे से धुल करके। और इसको तीन घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि फूल जाए अच्छे से। और उसके बाद हम मिक्सर में इसको पीस लेंगे बारीक। पीस करके इसका पेस्ट बनाएँगे। तो सबसे पहले हम दाल को पीसेंगे और फिर इसमें पीस करके पेस्ट बना के उसको अलग निकाल लेंगे और फिर चावल को पीस लेंगे। दोनों इसमें मिक्स कर देंगे, अच्छे से फेंट देंगे और फेंट करके फिर हम इसको रख देंगे। कम से कम आप इसको रख दीजिए, या तो पूरी रात के भर रख दीजिए तो पाँच घंटे के लिए, तीन घंटे के लिए, जो भी आपको वो लगे उस घंटे के लिए रख दीजिए इसको। और इसको रख देंगे घंटे के लिए तो ये अच्छे से फूल जाएगा, खूब अच्छे से फूल जाएगा। इसको अच्छे से फेंट लीजिएगा। फेंटने के बाद देखिए बहुत अच्छा फूल जाता है, पूरा अच्छे से फूल जाता है। फिर हम इडली सांचा लेंगे इसको और इडली सांचा लेने के बाद इसमें अच्छे से ऑयल लगाएँगे ताकि चिपके ना हमारा इडली। इसमें जो इडली का आकार देना है वो सांचा है, आप लोग देख रहे होंगे। अब इसी में हम थोड़ा थोड़ा एक चम्मच डालते रहेंगे सब में, आधा आधा चम्मच डाल के इसको सेब बनाने के लिए इसको रख देंगे। पूरे में ऑयल लगाएँगे। ऑयल लगाने के बाद हम सब में आधी थोड़ी थोड़ी इडली इसमें बनाएँगे, सांचा देने के लिए ऐड करेंगे। उसके बाद हम इधर पानी चढ़ाएँगे, गरम पानी उधर अपने स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। हम तो डालती हूँ नमक थोड़ा बहुत। इधर इधर देखिए सांभर बनाने के लिए सब्जियाँ तैयार कर ली हूँ। मसाले में है, प्याज है, दाल है, सब कुछ हम इकट्ठा कर ली हूँ। इधर तड़का लगा दी हूँ फटाफट। देखिए मसाले जो हम घर में घरेलू मसाले हैं, कोई अलग से नहीं चीज़ डाली हल्दी हो गया, गरम मसाला, लाल मिर्च, सबको हम एक ही में मिक्स कर देंगे और अच्छे से चला देंगे। इधर टमाटर भी मिक्स कर देंगे हम। तड़का लगाने के लिए देखिए राई ली हूँ, हींग ली हूँ, कड़ी पत्ता ली हूँ, लाल मिर्च ली हूँ, यही सब रहेगा। और बहुत अच्छा सांभर बनता है, ऐसे बनाती हूँ मैं। इधर गर्म पानी कर दी हूँ, इडली बनाने के लिए चढ़ा दी हूँ।
इधर थोड़ा पानी रखी हूँ। इधर इसमें सांभर में मैं पानी ऐड कर दे रही हूँ। इधर नमक भी अपने स्वाद अनुसार ऐड कर दे रही हूँ। इसमें रख दी हूँ सांचा। अब अच्छे से इसको भाप से बनता है तो इसमें भाप के लिए पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। देखिए अच्छे से बन गया, खूब अच्छे से फूला है। इधर चटनी ले ली हूँ हम बनाने के लिए। नारियल, मिर्चा, इमली, चने की दाल ली हूँ। इसको सब हम मिक्सर में पीस लेंगे खूब अच्छे से चटनी के लिए। खूब अच्छे से इसको बारीक पीस लेंगे। और इसमें चने भी ऐड कर दे रही हूँ। एक चम्मच चने की दाल भी ली हूँ, इसको भी भिगा करके रख दे रही थी। इधर देखिए इडली बन गया हमारा, अच्छे से फूल गया है, बहुत अच्छा फूला है। इधर स्वाद अनुसार चटनी में नमक ली हूँ, इसको भी मैं पीस ले रही हूँ मिक्सर में। देखिए तैयार हो गया मेरा बहुत ही अच्छा नारियल की चटनी, बहुत सी अच्छा बनता है। इधर तड़के देंगे हम, तेल ले ली हूँ, इसमें लाल मिर्चा और कड़ी पत्ता, इसमें थोड़ी सी राई। देखिए तड़का लगा दी हम चटनी में। बहुत ही अच्छा चटनी बनता है, बहुत स्वादिष्ट चटनी बनता है। बहुत ही अच्छा बनाती हूँ तो सब बहुत पसंद करते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है नारियल का। देखिए सब तैयार हो गया, बहुत ही अच्छा बना है सांभर और इडली और नारियल का चटनी। बच्चों को मेरे बहुत पसंद है और बहुत ही पसंद से खाते भी हैं। जब भी बनाती हूँ बहुत सॉफ्ट बना है इडली, बहुत ही सॉफ्ट।
Yeah.